RadheRadhe फ्रेंड्स, देखेंगे one word substitutions. PriviousYearOneWord है ये। चलिए शुरू करते हैं। इसमें आप पूरी वीडियो देखोगे तो पूरा जितनी वन वर्ड मैंने इसमें ली हैं आपको पूरी पक्के याद हो जाएंगे। तो चलिए पहले शुरू करते हैं। देखिए पहला है इसमें looking behaving sounding like women a girl. तो इसका मतलब ये होता है कि एक विमेन के जैसे या फिर एक गर्ल के जैसे जो बोलता है, बिहेव करता है, दिखता है, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे एफेमिनेट बोलते हैं, नारी जैसा। आगे है a person who support the belief that women should have the same rights and opportunities as man. इसका मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति जो क्या समर्थन करता है कि जो विमेन है उसको भी अधिकार मिलने चाहिए और अवसर मिलने चाहिए, अवसर मिलने चाहिए, इस बात को सपोर्ट करता है, समर्थन करता है, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट मतलब नारीवादी। आगे है the murder of a whole race और अ ग्रुप ऑफ पीपल। इसका मतलब ये होता है कि पूरे ग्रुप पीपलों के जो ग्रुप है उसका और पूरी जाति का जो हत्या करने वाला होता है उसे जेनोसाइड बोलते हैं। तो जेनोसाइड बोलते हैं। आगे देखते हैं, आगे है easily tricked because of being too trusting. तो इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब ये होता है कि आसानी से धोखा खाने वाला या फिर विश्वास के कारण आसानी से जो धोखा खाने वाला होता है तो उसे ही हम गलिबल बोलते हैं। आगे है a payment made for somebody's professional services, a fee paid for a nominally free service. तो इसका मतलब क्या होता है कि किसी भी व्यावसायिक सेवाओं के लिए किया गया जो पेमेंट है या फिर जो नाम मात्र की मुफ्त सेवा के लिए जो पेमेंट होता है उसे ऑनरेरियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑनरेरियम। आगे देखते हैं, आगे है इसको हिंदी में बोलते हैं मानदेय वेतन। देखिए इसके ऑप्शन के क्वेश्चन है, इससे आपको रिपीट होकर याद हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है looking behaving sounding like women a girl. एक औरत के जैसा या फिर एक लड़की के जैसा जो व्यवहार करता है, दिखता है या बोलता है तो उसे क्या बोलते हैं? तो उसे हम एफिमिनेट बोलते हैं, नारी जैसा। ऐसे एफिमिनेट को नारी जैसा बोलते हैं और फेमिनिस्ट को नारीवादी बोलते हैं, जो नारी का समर्थन करता है कि उसे भी अवसर मिलने चाहिए पुरुषों के जैसे। जेनोसाइड किसे बोलते हैं? जो पूरी जाति की हत्या कर देता है उसे जेनोसाइड नरसंहार बोलते हैं। और गलिबल उसे बोलते हैं जिसे आसानी से धोखा दिया जा सकता है, आसानी से धोखा खाने वाले को बोलते हैं। आगे है दूसरा क्वेश्चन है a person who support the belief that women should have the same rights and opportunity as man. तो इसका मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति जो यह समर्थन करता है और विश्वास रखता है कि विमेन को, औरतों को भी अवसर मिलने चाहिए, सेम राइट्स मिलने चाहिए पुरुषों के जैसे, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं नारीवादी, फेमिनिस्ट। इफेमिनेट नारी जैसे को बोलते हैं, जेनोसाइड नरसंहार को बोलते हैं और ऑनोरेरियम किसे बोलते हैं? ये किसी की व्यावसायिक सेवाओं के लिए किया गया जो पेमेंट होता है उसे हम ऑनोरेरियम बोलते हैं। आगे देखते हैं, आगे है the murder of a whole race or a group of people. इसका मतलब ये होता है कि पूरी जाति की जो हत्या करता है और लोगों के समूह की हत्या करने वाले को क्या बोलते हैं, तो उसे हम जेनेसाइड जेनोसाइड बोलते हैं। तो इसका आंसर ये हो गया। गैलिबल कैसे बोलते हैं? जिसे आसानी से धोखा दिया जा सकता है, आसानी से धोखा खाने वाला, उसे ये बोलते हैं। फेमिनिस्ट नारीवादी को बोलते हैं और इफेमिनेट नारी जैसे को बोलते हैं। आगे देखते हैं, आगे है easily tricked because of being too trusting. इसका मतलब ये होता है विश्वास के कारण आसानी से धोखा खाने वाला। किसी पर बहुत विश्वास कर लिया, उसे उसे धोखा मिल गया, तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम गलिबल बोलते हैं, गैलिबल बोलते हैं। गैलिबल मतलब क्या होता है कि आसानी से धोखा खाने वाले व्यक्ति को बोलते हैं। जेनोसाइड किसे बोलते हैं? जो नरसंहार होता है, पूरी जाति की हत्या करने वाला। और फेमिनिस्ट नारीवादी को बोलते हैं, जो नारियों का समर्थन करता है कि उन्हें भी अवसर मिलने चाहिए पुरुषों के जैसे। तो और ऑनोरेरियम किसे बोलते हैं? जो वेतन मानदेय को बोलते हैं। आगे देखते हैं, आगे है a payment made for somebody's professional services, a fee paid for a nominally free services service. तो इसका मतलब ये होता है कि किसी भी व्यवसायिक सेवाओं के लिए दिया गया जो पेमेंट है या फिर एक नाम मात्र की मुफ्त सेवा के लिए जो पेमेंट दिया जाता है, तो उसे ही हम बोलते हैं ऑनोरेरियम। क्या बोलते हैं? ऑनोरेरियम। इफिमिनेट किसे बोलते हैं? जो नारी जैसा होता है उसे इफिमिनेट बोलते हैं। फेमिनिस्ट उसे बोलते हैं जो नारीवादी होता है। और जेनोसाइड किसे बोलते हैं? जेनोसाइड उसे बोलते हैं जो पूरी जाति की हत्या करने वाला होता है, पूरे ग्रुप की, ग्रुप ऑफ पीपल की, तो उसे जेनोसाइड बोलते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank for watching.